Pakistan, Afghanistan और saudi arab उन मुस्लिम देशों में शामिल नहीं है जिनकी एंट्री U S में बैन की जाएगी। ये बात खुद अमेरिकी राष्ट्रपति Donald Trump ने अपने पहले इंटरव्यू में कहा है। ए बी सी न्यूज चैनल को दिए अपने पहले टी वी इंटरव्यू में Trump ने कहा कि Afghanistan, Pakistan तथा saudi arab उन देशों में शामिल नहीं है जिनके नागरिकों को america आने के लिए visa प्रतिबंध का सामना करना पड़ेगा। हालांकि इन देशों के नागरिकों को कड़ी जांच का सामना करना पड़ेगा। जब Trump से पूछा गया कि america, Pakistan, saudi arab और Afghanistan के लोगों को इस देश में आने की मंजूरी क्यों देने जा रहा है, इस सवाल का जवाब देते हुए Trump ने कहा,
हम कुछ देशों के लोगों को america आने की मंजूरी नहीं दे रहे हैं, लेकिन अन्य देशों के लोगों की हम कड़ी जांच करेंगे। america आना बेहद मुश्किल होगा। अभी तक ये बेहद आसान था, लेकिन अब ये बहुत बहुत मुश्किल होने जा रहा है। हम इस देश में आतंकवाद नहीं चाहते हैं। नहीं, ये मुसलमानों पर प्रतिबंध नहीं, बल्कि उन देशों के लोगों पर प्रतिबंध है जो आतंकवाद ग्रस्त हैं। इन देशों के लोग america आ रहे हैं और इससे समस्याएं गंभीर होती जा रही हैं। हमारे देश में पहले से ही पर्याप्त समस्याएं हैं। इन कई समस्याओं या कुछ समस्याओं के परिणाम तो घातक हो सकते हैं।
हालांकि Trump ने उन देशों का नाम लेने से मना कर दिया जिनके बारे में वो बात कर रहे थे, लेकिन कहा कि यूरोप ने उन लोगों को जर्मनी तथा अन्य देशों में आने की मंजूरी देकर भारी गलती की और आप सबको इस पर ध्यान देना है, क्योंकि जो भी वहां हो रहा है वो भयंकर मुसीबत है। बता दें कि राष्ट्रपति पद की शपथ लेने के बाद Trump का ये पहला इंटरव्यू था जिसमें उनसे ओबामा केयर से लेकर इमिग्रेशन और आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई जैसे व्यापक विषयों पर बातचीत की गई।